हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvikirasoi में। तो आज हम बनाएँगे मूंगफली की बर्फ़ी, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी दोस्तों। ये व्रत की खास मिठाई है, आप इसे कभी भी बना के खा सकते हो, बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाती है, या फिर आप इसे बना के स्टोर करके भी रख सकते हो। तो इसके लिए मैंने इस तरीके से कढ़ाई रख दी है गैस पे। कढ़ाई थोड़ी सी हमारी गर्म हो गई है, तो अब हम इसमें डाल देंगे मूंगफली के दाने। तो मैंने मूंगफली का दाना डेढ़ सौ ग्राम लिया है, इसे डाल के अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो इसी तरीके से इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे अच्छी तरीके से भून लेना है। तो आप देख सकते हो मूंगफली हमारी काफ़ी हद तक भुन चुकी है। अभी हम थोड़ा सा इसे और भूनेंगे, इसके बाद गैस की फ्लेम को बंद करके मूंगफली के छिलके निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो मूंगफली हमारी काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है। तो अब हम इसे निकालेंगे अलग प्लेट में। प्लेट में निकालने के बाद इसे थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे ताकि इनका जो छिलका है आसानी से निकल सके। तो इसको मैंने ठंडा करके इसके छिलके निकाल लिए हैं और अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। तो इस तरीके से मिक्सी के जार में हम सारी मूंगफलियों को डाल देंगे। डाल के इसको हम महीन से पीस लेंगे। तो इसे मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से पीस लिया है, आप देख सकते हो। ये देखिए। तो अब हम इसे ढक के रखेंगे साइड में और इधर हम इसके लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लगभग 125 ग्राम चीनी लिया है और अब हम इसमें डालेंगे, जिस कटोरी से मैंने चीनी लिया है उसी कटोरी से आधी कटोरी हम इसमें पानी डाल देंगे। और अब हम चीनी को अच्छी तरीके से एक उबाल आने तक इस तरीके से चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हो चीनी हमारी मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। तो आप देख सकते हो चीनी हमारी जो चाशनी है वो उबलना स्टार्ट हो गई है। तो अभी हम एक आध मिनट के लिए इसे इसी तरीके से और पकाएँगे। तो यहाँ पर एक मिनट हो चुका है। अब हम मूंगफली के पाउडर को इस तरीके से डाल देंगे। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से कलछी की हेल्प से इसे मिक्स करेंगे चाशनी में। तो इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे हमें मूंगफली को रुक रुक कर पीसना है, नहीं तो ये जो मूंगफली है ऑयल रिलीज़ कर देती है, तो इसीलिए हमें इसे रुक रुक के पीसना होता है।
तो इसी तरीके से हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मूंगफली दोस्तों हमारी बिल्कुल महीन नहीं हुई क्योंकि मूंगफली हमारी थोड़ी सी थी। तो इसी तरीके से इसे चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें बबल्स भी काफ़ी आने लगे हैं, मतलब ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक रहा है। तो इसी तरीके से हम इसे चलाते जाएँगे लगातार। तो इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, नहीं तो ये नीचे से जल सकता है। तो आप देख सकते हो ये कढ़ाई भी छोड़ना स्टार्ट हो गया है। तो अभी हम इसे एक आध मिनट के लिए और पकाएँगे और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच देसी घी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसी तरीके से चलाते हुए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है दोस्तों। तो आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो इसी तरीके से हम इसे लगातार चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, नहीं तो ये बीच से जल भी सकता है। तो इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। और अब हम इसे थाली में पलट देंगे। थाली को मैंने अच्छी तरीके से घी से ग्रीस कर लिया था। अच्छी तरीके से इसमें थाली में मैंने चारों तरफ घी अच्छी तरीके से लगा दिया है ताकि ये जब हम बर्फ़ी को निकालें तो ये चिपके नहीं। तो इस तरीके से हम इसे थोड़ा सा टैप करेंगे। इस तरीके से हम इसे थोड़ा सा टैप करेंगे और इसे ऐसे ही एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो मैंने इसे एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था ढक करके। तो अब हम इसे काटेंगे। ये अच्छी तरीके से जम गई है दोस्तों। तो इस तरीके से हमें काट लेना है बर्फ़ी को और इस तरीके से हम इसे भी काट लेंगे। अच्छी तरीके से हाथ बचा के काटें आप। तो इस तरीके से हम इसे काट लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनके तैयार होती है दोस्तों। आप एक बार इस तरीके से बना के देखना। उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अब हम इसे निकालेंगे।
तो अब हम एक एक करके इस तरीके से सारी बर्फ़ी को निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी बनके तैयार है। ये बिल्कुल सॉफ्ट है, बहुत ही टेस्टी है। आप इस तरीके से व्रत में ज़रूर बनाइए और वैसे भी बना सकते हो। तो उम्मीद है कि आज की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। ये बर्फ़ी दोस्तों खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और बहुत ज़्यादा इसमें सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है, फटाफट से बन जाती है। मैं इसे आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, ये बहुत ही सॉफ्ट है। ये देखिए, आप देख सकते हो दिखने में ये बहुत ही सॉफ्ट लग रहा है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों, बिल्कुल।